हेलो दोस्तों, welcome to MathisEasy. आज की वीडियो में हम सीखेंगे बहुपदों का जोड़, घटाव, गुणा, भाग। तो चलिए सबसे पहले सीखेंगे बहुपदों का जोड़ कैसे करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, बहुपद three x square plus seven x plus four और five x square plus four x plus three को जोड़िए। ये दो बहुपद दिए हुए हैं, दोनों को हमें जोड़ना है। तो बहुपद का जोड़ का नियम कहता है कि जो चर राशि है, वेरिएबल जो है, उसकी पावर जब समान रहेगी तभी हम उसे जोड़ सकते हैं। ठीक है, यानी कि समान पावर वाले को हम जोड़ेंगे एक साथ। और जो कांस्टेंट होता है, नियत नियतांक होता है, अंक जो होता है, उसको अंक के साथ में जोड़ते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे जो वेरिएबल चर है वो घटते हुए क्रम में है, यानी यक्स के पावर यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है और यहाँ पे ये कांस्टेंट है, नियतांक है। ठीक है, यानी ये अचर राशि है। तो सबसे पहले देखिए यक्स स्क्वायर है तो यक्स स्क्वायर के साथ में हम यक्स स्क्वायर को जोड़ेंगे, फिर यक्स को जोड़ेंगे, फिर अंक को जोड़ेंगे। ठीक है, तो आइए जोड़ते हैं, कैसे जोड़ते हैं। तो जैसे हम अंकों का जोड़ करते हैं इसी तरीके से हम इसको लिख लेते हैं। तो पहले लिखेंगे three x square plus seven x plus four. अब इसके नीचे लिखेंगे five x square plus four x plus three. ठीक है, अब इसको हम जोड़ेंगे, प्लस करेंगे। अब देखिए हमने बताया कि जो समान पद होते हैं जिनकी पावर समा पावर एक समान होती है उसे हम जोड़ते हैं। यानी कि यहाँ पे चर राशि है यक्स, यक्स के पावर है दो, और दूसरे वाला जो बहुपद है उसमें भी देखिए यक्स के पावर दो है, तो इसको हम जोड़ेंगे। ठीक, तो अंक अंक जुड़ जाएगा यहाँ पे पाँच तीन आठ और यक्स स्क्वायर, ये यक्स स्क्वायर यहाँ लिख लेंगे। ठीक, अब देखिए यहाँ पे सेवन यक्स है और यहाँ पे फोर यक्स है, तो फोर और सेवन को हम जोड़ेंगे तो इलेवन और यहाँ पे एक्स हो जाएगा। फिर क्या बचेगा, अंक क्या दिया हुआ है अंत में, अचर राशि चार और तीन, तो चार और तीन क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। इस तरीके से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, eight x square plus eleven x plus seven x, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी इस तरीके से हम किसी भी बहुपद को जोड़ सकते हैं, चाहे दो हो या तीन हो, बस हमें ये ध्यान रखना है कि इनके जो पद के पावर जो है वो समान होने चाहिए, जो चर राशि है। ठीक है, अब आइए सीखते हैं बहुपदों का घटाव। यानी दो बहुपद दिए हुए हैं तो उसे कैसे घटाते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है five x square plus four x y plus seven y square, ठीक है। तो इसको कैसे घटाते हैं देखिए, तो पहले लिखेंगे हम five x square plus four x y plus seven y square. अब देखिए जो दूसरा पद बहुपद दिया हुआ है eight y square minus three x y plus three x square, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर जो है लास्ट में दिया हुआ है, तो हम इसको एक तरफ से लिखेंगे, ठीक है। यानी कि हमें घटाना है तो हम फाइव एक्स स्क्वायर से घटाएंगे थ्री एक्स स्क्वायर को, तो इसके नीचे हम लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए प्लस साइन है तो प्लस साइन रहेगा, यानी कि इसके जो चिन्ह है उसके साथ में हम लिख लेंगे। तो यहाँ पे हमने लिख दिया थ्री एक्स स्क्वायर। फिर उसके बाद क्या है, एक्स वाई है, तो एक्स वाई के नीचे पे हम एक्स वाई लिख देंगे, तो यहाँ पे थ्री एक्स वाई हो गया। अब देखिए क्या है लास्ट में क्या है, वाई स्क्वायर है, तो यहाँ पे हम वाई स्क्वायर को लास्ट में लिख लेंगे, तो एट वाई स्क्वायर। अब देखिए जब ये हम घटाते हैं बहुपद को तो हम इनके चिन्ह को बदल देते हैं, ठीक है। जब घटाते हैं तो घटाना है हमें तो तीन एक्स स्क्वायर को घटाना है तो यहाँ पे माइनस साइन कर लेंगे, ये जो माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, अब यहाँ प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फाइव एक्स स्क्वायर में से थ्री एक्स स्क्वायर को घटाना है तो क्या करेंगे, अब फाइव में से थ्री जाएगा तो टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब देखिए फोर एक्स वाई है और यहाँ पे थ्री एक्स वाई है, प्लस साइन हो गया है तो जुड़ जाएंगे दोनों, तो प्लस साइन हो जाएगा फोर और थ्री क्या हो जाएगा सेवन एक्स वाई। अब क्या करेंगे, यहाँ पे सेवन वाई स्क्वायर है और यहाँ पे माइनस एट वाई स्क्वायर है, तो माइनस एट वाई ज़्यादा है तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा और एट में से सेवन जाएगा तो वन हो जाएगा, यानी कि वाई स्क्वायर हो जाएगा। यानी कि एट वाई स्क्वायर में से सेवन वाई स्क्वायर घटाएंगे तो माइनस वाई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये हो गया हमारा बहुपदों का घटाव। अब आइए हम सीखते हैं बहुपदों का गुणा कैसे करते हैं, भाग कैसे करते हैं। तो सबसे पहले सीखेंगे बहुपदों का गुणा। तो जैसे हमने बताया बहुपद में अगर चर राशि है तो चर राशि का चर राशि से गुणा होता है, अगर अलग-अलग राशियां हैं तो वो राशियां एक साथ लिख लेते हैं। अंक जब दिया रहता है तो अंक का अंक में गुणा होता है। तो आइए गुणा करते हैं। तो देखिए जैसे थ्री और यक्स है और गुणा करना है किससे, फाइव वाई से।
ठीक है, तो अंक का अंक में गुणा करेंगे तो पाँच का तीन में गुणा करेंगे तो हो जाएगा पंद्रह। अब देखिए यक्स जो है ये अलग चर राशि है, वाई जो है ये अलग है, तो इनको बस एक साथ हम लिख लेते हैं। ठीक है, यानी कि थ्री एक्स का अगर फाइव एक्स में गुणा करेंगे तो फिफ्टीन एक्स वाई हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा गुणा का। यानी इस तरीके से कोई भी बहुपद अगर दिया है तो हम आसान तरीके से गुणा कर सकते हैं, कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। ठीक है, अब आइए देखते हैं बहुपद का भाग कैसे करते हैं। तो बहुपदों का भाग करने के लिए जैसे दो बहुपद दिए हुए हैं, एक है टेन एक्स स्क्वायर को टू एक्स से भाग करिए। ठीक है, तो पहले क्या करेंगे हम टू एक्स लिखेंगे भाजक, फिर उसके बाद भाज्य क्या है, यहाँ पे टेन एक्स स्क्वायर लिखा है। ठीक, अब भाग करना है हमें। अब देखिए भाग करेंगे, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है और देखिए दो से भाग करना है तो दो से अंक दिया हुआ है दस में भाग करेंगे कितनी बार जाएगा, पाँच बार जाएगा। और यहाँ पे एक्स स्क्वायर है यानी एक्स से और हम गुणा करेंगे, भाग करेंगे, तो अगर हम पाँच और दो का गुणा करते हैं तो पाँच दूना दस और यक्स का यक्स में गुणा करते हैं तो क्या मिल जाएगा, दस यक्स स्क्वायर, वे कट जाएगा, ये जीरो जीरो हो जाएगा, यानी कि ऐसे कट कट लिख सकते हैं। ठीक, यानी कि जो हमारा भागफल आ जाएगा फाइव एक्स आ जाएगा, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, यानी इस तरीके से कोई भी बहुपद है तो बहुपद का हम किसी दूसरे बहुपद से भाग जब करते हैं तो इसी तरीके से करते हैं, अंक को अंक से भाग करते हैं और जो वेरिएबल होता है वेरिएबल को वेरिएबल से भाग करते हैं। ठीक है, तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो पसंद आई तो शेयर कर, शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.